हेलो स्टूडेंट, आज हम B A B S C first year का Tracing of curves वाला टॉपिक कर रहे हैं, जो आपकी यूनिट नंबर सेकंड है। देखिए इसमें क्या दे रखा है, Tracing of conic. देखिए जो कोनिक होता है, the following steps are undertaking for tracing of conic. Conic हमारा किस शेप में होता है, ए एक्स स्क्वायर, ये जनरल इक्वेशन है कोनिक की, प्लस में देखिए हम कैसे याद रखते हैं ए एक्स स्क्वायर, जैसे हमने याद किया था सर्कल की इक्वेशन। सर्कल की इक्वेशन हम कैसे याद रखते थे, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी वाई स्क्वायर प्लस में टू जी एक्स प्लस में two F Y plus C equal to zero. ये हमने सर्कल की इक्वेशन को स्टडी करा हुआ है, तो आपको कुछ नया लर्न नहीं करना। कैसे याद रखना है सर्कल की equation, A X square plus B Y square plus में two g x plus two F Y plus C equal to zero. ये हमारी होती थी सर्कल की इक्वेशन जो हमने इलेवंथ क्लास में पढ़ी हुई है। अब इसके अंदर आपको एक स्टेप और याद रखना है, कोनिक के लिए यहाँ पे टू एच एक्स वाई और आ जाएगा, क्या आ जाएगा, two H x Y equal to zero. अब देखिए, डेल मतलब डिटर्मिनेंट निकालेंगे। डेल का मतलब यहाँ पे क्या है, डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट निकालने का फॉर्मूला क्या है, ए बी सी। देखो तीनों का प्रोडक्ट प्लस दुगना किसका, एफ जी एच का। देखो इसको याद करने की trick, A B C plus दुगना किसका, एफ जी एच का, minus A F square minus B G square minus C H square. कैसे याद रखेंगे, देखिए सबसे पहले ए बी सी है, फिर एफ जी एच है, तो ए बी सी तीनों का प्रोडक्ट और एफ जी एच दुगना होकर प्रोडक्ट, फिर ए का एफ का स्क्वायर माइनस बी का जी के साथ स्क्वायर माइनस सी का एच के साथ स्क्वायर। ये हमारा डिटरमिनेंट निकालने का फॉर्मूला है। अब देखिए सबसे पहले हमें डिटरमिनेंट को चेक करना है कि डिटरमिनेंट नॉन जीरो होना चाहिए। तीनों केस में डिटरमिनेंट क्या होना चाहिए, नॉन जीरो। ओके, अब देखिए मैं सबसे पहले ये थर्ड वाला स्टेप याद करवा रही हूँ आपको। अ, तो अब आपको जब डिटरमिनेंट नॉन जीरो आ जाए तो नेक्स्ट स्टेप आपको क्या चेक करना है कि जो ए बी का प्रोडक्ट है और माइनस एच का स्क्वायर, अगर वो जीरो के बराबर है तो वो क्या है, पैराबोला। देखो इसको याद करने की ट्रिक क्या है, देखो ये इक्वल है और पैरा मतलब पैर, पैर हमारे दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं ना, इक्वल। तो इसको ऐसे याद रखेंगे, ए बी माइनस एच का स्क्वायर बराबर जीरो क्या है, इक्वल, जीरो के क्या है ये, इक्वल, इक्वल पैर इक्वल, तो ये क्या बन गया, पैराबोला। नेक्स्ट है हाइपरबोला। देखिए हाइपर, हाइपर का मतलब गुस्सा होना। जब, अ, पहले से कोई चीज़ हाइपर है तो उस, वो मतलब पहले से ही ग्रेटर देन जीरो है, ऐसा मान के चलिए। इसको याद करने की ट्रिक है ये कि वो पहले से ही क्या है, ग्रेटर देन जीरो, तो उसको हम गुस्से को शांत करने के लिए क्या करेंगे, उसको लोअर। तो मैं मान लेती हूँ अब मुझे इसको लेस देन जीरो लाना है, क्या लाना है, लेस देन जीरो। तो ए बी माइनस एच का स्क्वायर लेस देन जीरो होगा तो वो हाइपरबोला होगा। देखिए इस ट्रिक से आपको याद रह जाएगा। पैरा के लिए बराबर equal, A B minus H का square equal to zero. Hyper पहले से वो चीज़ हाइपर है, ज़्यादा तेज है, तो इसलिए उसको, अ, लोअर करने के लिए लेस देन जीरो कर देंगे। और इलिप्स में ग्रेटर देन जीरो, एक बचा इलिप्स का, वो क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन जीरो। ये मैं याद हो गया। अब देखिए अब हम इसको करेंगे कैसे।
ये हमारा स्टेप वन हो गया। स्टेप टू में हम सेंटर निकालेंगे। हम मान लेंगे कोई पॉइंट है एक्स वन वाई वन जो इस कोनिक के ऊपर लाई करता है। अब हमें दो इक्वेशन हमेशा निकालनी है। देखो क्या निकालनी है? ए एक्स वन प्लस में H Y one plus G equal to zero ऐसे ही एच एक्स वन प्लस में B Y one plus F equal to zero ये आपको याद रखना है। तो हम मान लेंगे सेंटर इसके ऊपर लाई करता है। सेंटर का वैल्यू क्या है? एक्स वन वाई वन तो कैसे याद रखेंगे? ए एक्स वन प्लस में एच वाई वन प्लस में जी ए एच जी कैसे याद रखेंगे? ए एच जी और ये H B F H B F अब equation of conic refer to centre as origin अगर मैंने सेंटर को ओरिजिन मान लेती हूँ तो यहाँ पे इक्वेशन ऑफ़ कोनिक क्या बनेगी? देखिए, ऊपर क्या है? ए एक्स स्क्वायर ये कैपिटल एक्स स्क्वायर है। ऊपर क्या है? Two H X Y small वाला। तो यहाँ पे कैपिटल आ जाएगा two H X capital Y capital X capital Y plus में बी कैपिटल वाई का स्क्वायर वहाँ पे स्मॉल वाई का स्क्वायर था, हमने कैपिटल वाई का स्क्वायर लिख दिया। प्लस में पूरा सी वन देखो इस कंप्लीट को इसने सी वन मान लिया। Two G X plus two F Y plus में सी को क्या मान लिया? सी वन ये आपके याद करने की ट्रिक हो जाएगी ओके देखिए, दोबारा हम इतना एक बार दोबारा स्टडी कर लेते हैं तो आपको याद हो जाए। देखिए कोनिक इक्वेशन को के लिए आप सर्कल की इक्वेशन याद रखिए। A X square plus B Y square plus two G X plus two F Y plus C equal to zero बस इसमें एक एक स्टेप और आ जाएगा, एक टर्म और आ जाएगी कि इसमें टू एच एक्स वाई भी होगा ओके अब हमें डिटरमिनेंट निकालना है। डिटरमिनेंट निकालने का ट्रिक मैंने याद करने की ट्रिक बताई थी, तीनों का प्रोडक्ट एबीसी का प्रोडक्ट दुगना एफ़ जी एच का, फिर ए को एफ़ के साथ लेना है विद स्क्वायर ए एफ़ का स्क्वायर फिर बी जी का स्क्वायर प्लस में सी एच का स्क्वायर ये हमने कर लिया। अब हमें देखना है कि डिटरमिनेंट नॉन ज़ीरो है या नहीं। जब डिटरमिनेंट नॉन ज़ीरो हो जाता है तो मैंने सबसे पहले पैरा वाला याद करवाया था कि ए बी का प्रोडक्ट माइनस एच का स्क्वायर बराबर ज़ीरो पैर में बराबर हाइपर में लेस देन ज़ीरो और इलिप्स में ग्रेटर देन ज़ीरो हो गया। अब हमें सेंटर को देखना है कि क्या X one Y one lie करता है या नहीं सेंटर पे, उसको चेक करना है। कर लिया। तो इसकी इक्वेशन क्या है? ए एक्स वन प्लस में एच वाई वन प्लस में G equal to zero next है एच एक्स वन प्लस में B Y one plus F equal to zero और इक्वेशन ऑफ़ कोनिक अगर मैं सेंटर को ओरिजिन मानूं तो सेम है, बस यहाँ पे स्मॉल एक्स की जगह कैपिटल एक्स कैपिटल वाई हो जाएगा। और पूरा वाला जो जिसमें लीनियर इक्वेशन है two G X plus two F Y plus में सी उसको हमने सी वन नाम दे दिया। हो गया? अब देखिए स्टेप टू हो गया हमारा। स्टेप नंबर देखिए, अब इक्वेशन जो सेकंड है कैन बी रिटर्न एज अब इसने क्या किया? पूरी इक्वेशन को सी वन से भाग किया। किससे भाग करा है? सी वन से। भाग कर दिया। सी देखो प्लस का सी वन उधर जाके माइनस का सी वन फिर सी वन से भाग करूँगी तो उधर क्या बचेगा? वन हो जाएगा। तो इसने अब इनको आ, क्या नाम दिया है? देखिए ए देखिए ए कैपिटल एक्स का स्क्वायर प्लस में two H capital X Y plus में B Y square equal to zero. इसने कैपिटल एक्स को लिख दिया एक्स माइनस एक्स वन और कैपिटल वाई आएगा वाई माइनस वाई वन। ये हमारे स्टेप हो जाएँगे। अब देखिए नेक्स्ट इसने क्या किया है? Step number four. Step number four में लेंथ ऑफ़ एक्सिस निकाली है। क्या निकाली है? लेंथ ऑफ़ एक्सिस देखिए लेंथ ऑफ हम क्या निकालेंगे, एक्सिस। लेंथ ऑफ एक्सिस में square of the length of semi axis, हम क्या करेंगे, सेमी एक्सिस जो आधी एक्सिस होती है उसको कैसे निकालते हैं, capital A minus one by R का square, capital B minus one by R का स्क्वायर इक्वल टू एच का स्क्वायर। इसको आपको ये सारे याद रखने हैं। देखिए, और एक दो क्वेश्चन करोगे आपको याद भी हो जाएंगे। कैसे करना है हमें, ए में से वन बाई आर का स्क्वायर घटाना है, ऐसे बी में से भी वन बाई आर का स्क्वायर घटाना है और दोनों का प्रोडक्ट करना है और वो बराबर आएगा एच के स्क्वायर के। फिर हमें क्या करना है, ए बी माइनस क्या है अगला, ए बी माइनस एच का स्क्वायर are की four minus bracket A plus B R square plus one equal to zero. ये तो प्रोडक्ट करके आ जाएगा, आपको नीचे वाला याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ऊपर वाला ये स्टेप याद रखिए। ओके, अब देखिए, अब हमें देखना है आर वन स्क्वायर और are to square, इसके दो रूट होंगे। अगर ये दोनों रूट की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है तो आपके पास टू are one और टू are to इसकी मेजर और लेंथ ऑफ क्या आ जाएगी, ये मेजर एंड माइनर एक्सिस क्या आ जाएगी, मेजर एंड माइनर एक्सिस आ जाएगी। If one of them R one का स्क्वायर बी पॉजिटिव, अगर एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव है तो हमारे पास यहाँ पे क्या रखा है, जो कोनिक है वो हाइपरबोला होगा। क्या सा होगा, हाइपरबोला। अगर एक आर वन स्क्वायर तो क्या है पॉजिटिव और are to का स्क्वायर क्या है नेगेटिव, तो ये क्या होगा हाइपरबोला। और length of transverse axis is two R one है और लेंथ ऑफ कंजुगेट एक्सिस हो जाएगी टू माइनस का are to का स्क्वायर और माइनस का टू are to का स्क्वायर, ठीक है। और इक्वेशन ऑफ एक्सिस निकालने का इसने फॉर्मूला दे रखा है इलिप्स और हाइपरबोला के लिए, A minus one by R one का square X plus H Y equal to zero, ठीक है। इसी तरीके से are to put कर देंगे इसमें, ठीक है। इक्वेशन नंबर सिक्स में equation of axis refer to original axis, तो ओरिजिनल एक्सिस में निकालेंगे तो इसका फॉर्मूला दे रखा है A minus one by R का square into X minus X one plus H Y minus Y one. हमने क्या किया, कैपिटल एक्स कैपिटल वाई की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी, ठीक है, ओरिजिनल निकालने के लिए। सेवन्थ है फोकी निकालने के लिए। फोकी निकालने का फॉर्मूला क्या है, X one plus minus R one का स्क्वायर माइनस are to का स्क्वायर का root cos theta comma Y one plus R one का स्क्वायर माइनस are to का स्क्वायर साइन थीटा। बस वहाँ पे कोस थीटा है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा साइन थीटा, और थीटा यहाँ पे क्या है मेजर या ट्रांसफर एक्सिस का एक्स एक्सिस के साथ क्या एंगल बन रहा है वो देखेंगे हम। और स्टेप एट देखिए काफ़ी बड़ा है, इसमें हमें याद रखना पड़ेगा। लेटस रेक्टम निकालने का फॉर्मूला है टू are to का स्क्वायर का मोड डिवाइड में आर वन, और डायरेक्ट्रिक्स निकालने का फॉर्मूला है X minus X one cos theta plus Y minus Y one sine theta equal to plus minus R one का स्क्वायर डिवाइड में R one square minus R two का स्क्वायर। और यहाँ पे equation of coordinate of the point where conic first meet the coordinate axis निकालने हैं और हमें इसकी ट्रेसिंग करनी है, ठीक है। देखो अब ट्रेसिंग करने का अलग फॉर्मूले हैं, तो इससे अच्छा है हम एक क्वेश्चन करते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। देखिए क्वेश्चन में दे रखा है नाइन एक्स स्क्वायर प्लस चौबीस एक्स वाई प्लस सोलह y square minus two x plus fourteen y plus one equal to क्या है, जीरो। देखिए सबसे पहले इसको कंपैरिजन कर दो, A x square plus two h x y plus b y square two g x two f y plus c equal to zero. देखिए जो एक्स स्क्वायर के साथ रकम है वो है ए, तो ए कितना हो गया नाइन, और जो टू एच एक्स वाई, देखो टू एच को मैंने चौबीस के बराबर रखा तो एच की वैल्यू कितनी आ गई बारह, और यहाँ पे टू जी एक्स बराबर है सोलह, सॉरी बी वाई स्क्वायर बराबर है सोलह वाई स्क्वायर, कंपेरिजन करूंगी वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर हटा तो बी की वैल्यू कितनी आ गई सोलह। टू जी एक्स बराबर क्या है माइनस का टू जी एक्स, दोनों को बराबर रखा, दो से दो कैंसिल, जी की वैल्यू आ जाएगी माइनस का वन। ऐसे टू एफ वाई बराबर चौदह वाई, वाई से वाई कैंसिल, एफ की वैल्यू आ जाएगी सेवन और सी की वैल्यू कितनी है यहाँ पे वन हो गया यहाँ पे। अब मैंने बताया था इसमें सबसे पहले हम क्या निकालेंगे डेल, ठीक है। अब देखिए this equation represent a parabola, वो तो आप डेल निकाल के देखोगे। डेल निकालने के, डेल का क्या फॉर्मूला था, A B C plus two f g h minus a f square minus b g square minus c h square equal to, अगर वो जीरो आता है तो वो पैराबोला, ये आपको कैलकुलेट करके देखना है। अब देखिए हमारी जो ये इक्वेशन है इसको हम कैसे आगे हम कन्वर्ट करेंगे, मैं आपको नोटबुक पे करके दिखाती हूँ। देखिए देखिए हमारे पास, एक मिनट मैं इसी इक्वेशन को कंप्लीट लिख रही हूँ। देखिए हमारे पास इक्वेशन क्या थी, नाइन, हमारे पास इक्वेशन थी नाइन एक्स का स्क्वायर प्लस चौबीस एक्स वाई प्लस सोलह वाई का square minus two x plus fourteen y plus one equal to zero, ये हमारे पास इक्वेशन थी थी। अब मैं क्या करूँगी, इस इक्वेशन को सोल्व आउट करूँगी। यहाँ से ए कितना है नाइन, यहाँ पे टू एच बराबर आ गया चौबीस, तो एच की वैल्यू कितनी आ गई बारह, यहाँ पे बी की वैल्यू है सोलह और यहाँ पे टू जी एक्स बराबर था माइनस का टू एक्स, दो से दो कट गया, एक्स से एक्स, तो जी की वैल्यू क्या आ गई माइनस वन, ठीक है। ऐसे ही टू एच वाई बराबर था चौदह वाई के, वाई से वाई कैंसिल, एच की वैल्यू कितनी आ गई सेवन आ गई, और सी की वैल्यू कितनी है वन। अब मुझे चेक करना है डेल, डेल का फॉर्मूला क्या होता है, ए बी सी प्लस में two f g h minus a f square minus b g square minus c h square, ये हमें चेक करना है। अब देखिए ए बी सी की वैल्यू पुट कीजिए, ए कितना है नाइन गुना में बी, बी कितना है सोलह, बी कितना है हमारे पास सोलह, और सी, सी कितना है हमारे पास, सी है वन, सी कितना है वन, प्लस में टू मल्टीप्लाई एफ कितना है मेरे पास, यहाँ से एक मिनट, एफ लिखा नहीं मैंने, एफ जी एच, हाँ जी, ए एक्स स्क्वायर प्लस में two g x two h y two g x Two F G and two F G X, F equal to seven, sorry ये एफ है, एच लिख गई मैं इसको, एफ क्या है सेवन, हाँ जी। तो यहाँ पे एफ कितना है सेवन, जी हमारे पास है माइनस वन और एच है मेरे पास बारह, माइनस ए कितना है मेरे पास नाइन गुना में एफ कितना है मेरे पास सेवन का स्क्वायर माइनस बी, बी कितना है मेरे पास, देखिए बी हमारे पास है सोलह गुना में जी, जी कितना है माइनस वन का स्क्वायर माइनस सी, सी कितना है मेरे पास, सी की वैल्यू है वन गुना में एच, एच कितना है मेरे पास बारह, बारह का स्क्वायर। अब हम इसको चेक करेंगे, देखिए नाइन सिक्स वन फोर्टी फोर हो गया ये, और ये आएगा माइनस का फोर्टीन गुना में ट्वेल्व माइनस नाइन गुना में सेवन का square forty nine minus one का स्क्वायर प्लस वन, वन को सोलह से गुना किया माइनस के सोलह, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस। अब ये आ जाएगा एक सौ चौवालीस से एक सौ चौवालीस कैंसिल। अब देखिए इसकी मल्टीप्लाई कीजिए, बारह चौक अड़तालीस का अट्ठाईस चार बारह चार सोलह वन सिक्सटी एट माइनस नौ नौ इक्यासी का इक्यासी आठ नौ चौक छत्तीस, छत्तीस और आठ चौ फोर फोर वन माइनस के सोलह आया ये हमारा। देखिए अब यहाँ पे मैंने डिटरमिनेंट देखा कैसा आ रहा है, नेगेटिव जो कि नॉन जीरो है। सबसे पहले मुझे डिटरमिनेंट चेक करना था, अब मुझे चेक करना है ए बी माइनस एच का स्क्वायर। देखिए ए है मेरे पास नाइन, बी है मेरे पास सोलह, माइनस एच है मेरे पास यहाँ पे बारह का स्क्वायर। अब देखिए नौ छिक चौवन, नौ एक नौ पाँच चौदह माइनस एक सौ चौवालीस बराबर जीरो आ गया। और मैंने बताया था जब भी बराबर जीरो आ जाए तो वो क्या होता है, पैराबोला हो गया हमारे पास ये पैराबोला। अब आगे मुझे इसको देखो कन्वर्ट करना है। अब मैं इसको कैसे लिखूंगी यहाँ पे, देखिए अब मैं इस इक्वेशन को लिखूंगी, हमारे पास इक्वेशन है नाइन एक्स स्क्वायर प्लस में चौबीस एक्स वाई प्लस सोलह वाई स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस में fourteen y plus one equal to zero, ये हमारे पास है। सबसे पहले मैं देखूंगी इसमें फॉर्मूला बन रहा है क्या। देखिए थ्री एक्स का स्क्वायर, ये किसका स्क्वायर है, फोर वाई का square, formula two A B, दो गुना में ए कितना है थ्री एक्स, बी कितना है चार वाई। देखिए क्या ये बन गया, तीन दूनी छः, छः चौक चौबीस एक्स वाई बन गया ना। तो मैं इन वाली रकम को राइट में ले आती हूँ, ये बनेगा टू एक्स माइनस का फोर्टीन वाई और माइनस का वन, निशान चेंज हो गया इधर आके। ये बताइए किसका फॉर्मूला है, ए प्लस में बी के होल स्क्वायर का, ये हमारा बन गया। ये बना टू एक्स माइनस का फोर्टीन वाई माइनस वन हो गया। इसको हमें नाम देना है इक्वेशन नंबर फर्स्ट। क्या नाम देना है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गया। अब मैं क्या करूंगी, इसमें लैम्डा ऐड कर दूंगी। क्या करूंगी, इधर लैम्डा ऐड कर दूंगी और इधर भी जब मैं इसमें लैम्डा ऐड करूंगी लेफ्ट हैंड साइड में तो मैं उसको खोलूंगी कि वो क्या इक्वेशन बनती है। अब देखिए थ्री एक्स प्लस में फोर वाई में मैं लैम्डा ऐड करती हूँ। ओके देखिए मैं क्या कर रही हूँ? थ्री एक्स प्लस में फोर वाई जो हमारी इक्वेशन थी उसमें लैम्डा ऐड कर दिया, फिर उसका स्क्वायर करा। अब देखिए, हमारे पास three x plus four y को तो मैंने एक मान लिया और इसको अलग मान लिया। तो ये ए हो गया और ये बी तो ए प्लस बी का स्क्वायर खोलूँगी। ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस में टू ए बी दो गुना में थ्री एक्स प्लस में फोर वाई गुना में बी ये हमारा खुल गया। अब देखिए मैं इसको यहाँ पे वैल्यू पुट कर दूँगी थ्री एक्स प्लस में फोर वाई के स्क्वायर की मेरे पास वैल्यू थी इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट में। इसको देखिए आप पीछे थ्री एक्स प्लस में फोर वाई के स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास यहाँ पर है टू एक्स माइनस का फोर्टीन वाई माइनस का वन, ये मैं पुट कर दूँगी यहाँ पे। तो यहाँ पे पुट करूँगी टू एक्स माइनस का फोर्टीन वाई माइनस का वन, वैल्यू पुट कर दी और प्लस में क्या दे रखा है मेरे पास लैम्डा का स्क्वायर। अब मैं इसको खोलूँगी थ्री टू जा सिक्स एक्स प्लस में फोर टू जा एट वाई, खोल दिया। अब हम क्या करेंगे, इसमें x, y और अदर रकम को हम अलग कर लेंगे। देखिए x वाली रकम यहाँ पर है, x वाली यहाँ पर है, तो ये एक मिनट इसमें था हमारे पास लैम्डा के साथ भी गुना है ना, तो two x six x lambda हो जाएगा, ये एट वाई सॉरी ये लैम्डा था, हाँ हाँ ये भी था, तो लैम्डा भी आ जाएगा। ओके, अब देखिए दोनों में x कॉमन है, है ना, तो मैं इसमें लैम्डा एक्स ले लूँगी कॉमन, ब्रैकेट में क्या बचेगा टू प्लस में सिक्स लैम्डा। इन दोनों में मैं क्या कॉमन ले लेती हूँ वाई, वाई कॉमन लेते हैं, यहाँ पे क्या बचेगा माइनस का फोर्टीन प्लस में वाई कॉमन लेते हैं एट लैम्डा और प्लस में आ, देखो अब हमारे पास रकम बच गई लैम्डा स्क्वायर और माइनस का वन अलग बच गई, बच गई। अब हम लैम्डा को हमें चूज करना है, we choose lambda such that the lines. अब देखिए अब हमें लैम्डा को जो हमारा ये वाला लैम्डा है three x plus four y plus lambda, इसको मैं जीरो मान लेती हूँ। क्या मान लेती हूँ जीरो, तो मैंने लेट किया है इसको, लेट थ्री एक्स प्लस में फोर वाई प्लस में लैम्डा इक्वल टू जीरो मान लिया। तो ये अगर मैं इसको जीरो मान लेती हूँ तो हम देखेंगे कि अब हमारी इक्वेशन कैसी बनती है। ठीक है, अब देखिए जब मैं इसको जीरो मानती हूँ तो लेफ्ट हैंड इसमें वैल्यू पुट करूँगी ये जीरो हो जाएगा, तो जीरो इक्वल टू ये क्या बनेगा एक्स टू प्लस में सिक्स लैम्डा प्लस में वाई ब्रैकेट में माइनस का फोर्टीन प्लस में एट लैम्डा प्लस में लैम्डा स्क्वायर माइनस वन, ये हमारी इक्वेशन आ गई। अब देखिए ये हमारी कैसी लीनियर इक्वेशन है, मतलब ये कैसी इक्वेशन होगी, एम वो हो गई ना ए एक्स प्लस में बी वाई प्लस में सी इक्वल टू जीरो हो गई। अब ये परपेंडिकुलर कब होती है, जब एम वन गुना में एम टू का प्रोडक्ट क्या होता है माइनस का वन, तभी वो परपेंडिकुलर होती है। तो इसमें ये निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, माइन देखो एम वन गुना में M two equal to minus one होता है। इसमें इसको निकालेंगे हम इसकी हेल्प से। देखिए हम क्या करेंगे, ये इक्वेशन सेकंड मान लेती हूँ मैं, इस इक्वेशन को थर्ड मान लेती हूँ, मान लिया। अब हमारी जो दो इक्वेशन है इन दोनों को मुझे परपेंडिकुलर दिखाना है। क्या दिखाना है, परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर दिखाने के लिए एम वन निकाल लूंगी। एम वन क्या होता है, माइनस कोफिशिएंट ऑफ, देखो मैं इसको कंपैरिजन कर सकती हूँ y equal to m x plus c से कंपैरिजन कर देती हूँ, उससे भी देख सकते हैं। तो इसमें m निकालने का फॉर्मूला, m क्या है यहाँ पे x का कोफिशिएंट है, है ना, और डिवाइड में y का कोफिशिएंट है ना, और क्या निशान होता है, नेगेटिव का निशान। तो मैं यहाँ से कंपैरिजन करूँ तो यहाँ से जैसे ही मैंने कंपैरिजन करा थ्री एक्स प्लस में फोर वाई प्लस में लैम्डा इक्वल टू जीरो करा, तो यहाँ से four y equal to plus का थ्री एक्स उधर आके माइनस का थ्री एक्स प्लस के लैम्डा उधर आके माइनस का लैम्डा, तो वाई की वैल्यू क्या आ गई, माइनस तीन एक्स बटे में चार माइनस के लैम्डा बटे में चार आ गई। तो यहाँ से एम वन की वैल्यू क्या आ गई, जो एक्स का कोफिशिएंट है, तो एम वन की वैल्यू क्या आ गई, माइनस के तीन बटे चार आ गई। अगर मैं इसको डायरेक्ट देखना चाहूँ तो मैं क्या लिख सकती हूँ, देखो इसको फॉर्मूला लिख सकते हैं minus coefficient of x divide में कोफिशिएंट ऑफ वाई, ये हमारा शॉर्टकट बनता है बेटा, ठीक है। तो इस शॉर्टकट को मैं नेक्स्ट एम टू निकालने के लिए यूज कर रही हूँ। तो एम टू क्या आ जाएगा, माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स। देखिए यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है, टू प्लस में सिक्स लैम्डा, टू प्लस में सिक्स लैम्डा डिवाइड बाय, और कोफिशिएंट ऑफ वाई क्या है, माइनस का फोर्टीन प्लस में एट लैम्डा, वो क्या है, माइनस का फोर्टीन प्लस में एट लैम्डा, ये हमारा एम टू हो गया। और परपेंडिकुलर के लिए इनका प्रोडक्ट क्या होता है, माइनस वन। तो ऐसा करूंगी तो मैं मेरे पास क्या आ जाएगी, लैम्डा की वैल्यू। तो मैं इसको यहाँ कर देती हूँ कि एम वन गुना में एम टू क्या है, माइनस वन। एम वन की वैल्यू कितनी आई है, माइनस के तीन बटे चार इंटू में एम टू की वैल्यू कितनी है हमारे पास, माइनस बाहर, ठीक है, टू प्लस में सिक्स लैम्डा डिवाइड बाय माइनस का फोर्टीन प्लस में eight lambda equal to minus one. देखिए इस माइनस से ये माइनस कैंसिल, मैं क्या करूँगी, टू प्लस में सिक्स लैम्डा है, डिवाइड में क्या है, माइनस का फोर्टीन प्लस में एट लैम्डा बराबर ये तीन बटे चार उलट के क्या आ गया, माइनस का चार बटे तीन आ गया। अब मैं इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लूँगी, थ्री टू जा सिक्स और सिक्स थ्री जा एटीन लैम्डा, इसको इससे मल्टीप्लाई किया फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स और माइनस का थर्टी टू लैम्डा हो गया। अब यहाँ से एटीन लैम्डा प्लस के thirty two lambda equal to fifty six minus six, ये आठ और दो दस, तीन और चार और एक पाँच, फिफ्टी, और ये भी बचेगा फिफ्टी। तो लैम्डा की वैल्यू यहाँ से फिफ्टी को फिफ्टी से काटा वन, लैम्डा की वैल्यू क्या आ गई वन। इसको मैं जो हमारी इक्वेशन थी उसमें पुट कर दूंगी। देखिए हमारी इक्वेशन ये थी ना हमारी, ठीक है, this one हमारी ये इक्वेशन है, इसमें हम क्या करेंगे, लैम्डा की वैल्यू वन पुट कर देंगे। देखिए क्या इक्वेशन बन जाएगी, मैं आपको इधर दिखाती हुई करती हूँ इसको। थ्री एक्स प्लस में फोर वाई प्लस में वन, लैम्डा की जगह वन पुट कर देंगे, उसका स्क्वायर बराबर, देखिए राइट में ये है, यहाँ पे मैं लिखूंगी एक्स ब्रैकेट टू प्लस में सिक्स गुना में वन प्लस में वाई ब्रैकेट माइनस का फोर्टीन प्लस में एट गुना में वन लिखा, प्लस में वन का स्क्वायर माइनस का वन। देखिए वन के स्क्वायर से वन कैंसिल, तो ये क्या बनेगा, थ्री एक्स प्लस में फोर वाई प्लस वन का स्क्वायर इक्वल टू, अब देखिए सिक्स वन जा सिक्स और टू एट एक्स, ये बन गए। और ये चौदह में से आठ गए छः, माइनस का छः वाई आ गया। तो हमारे पास ये इक्वेशन आ गई है। तो इस इक्वेशन को मैं लिखूंगी। अब देखिए मैं इसको पीछे की तरफ लिख रही हूँ। हमारी इक्वेशन क्या आई है, हमारी इक्वेशन आई है थ्री एक्स प्लस में फोर वाई प्लस में वन का whole square equal to eight x minus का सिक्स वाई आ गई। अब मैं क्या करूँगी, इसमें A square plus B square के कोफिशिएंट से डिवाइड भी करूँगी एंड मल्टीप्लाई भी। देखिए ये ए है और ये बी है, इसमें ये ए है और ये बी है, तो मैं लिखूंगी on dividing and multiplying both sides, both sides by root of A square plus में बी स्क्वायर से, ठीक है। तो थ्री एक्स प्लस में फोर वाई प्लस वन का स्क्वायर है, तो देखिए थ्री का स्क्वायर प्लस में फोर का स्क्वायर, इसका रूट है। देखिए अब यहाँ पे A square plus B square के आ, से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करेंगे। मल्टीप्लाई ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर इक्वल टू हमारे पास है eight x minus six y, A का स्क्वायर प्लस में बी का square into A square plus में बी का स्क्वायर, ये हमने किया। अब आगे हमारा थ्री एक्स प्लस में फोर वाई प्लस वन का स्क्वायर इक्वल टू थ्री का स्क्वायर नाइन, चार का स्क्वायर सोलह, एंड this one ये भी पच्चीस हो गया, नाइन और सोलह कितने हो गए पच्चीस। ये हुआ eight x minus six y equal to आठ का स्क्वायर चौंसठ और छः का स्क्वायर कितना हो गया छत्तीस, मैं चौंसठ में छत्तीस जोड़े ये कितने हो गए हंड्रेड। तो अब मैं अगर इसको लिखना चाहूँ थ्री एक्स प्लस में फोर वाई प्लस वन का होल स्क्वायर गुना में पच्चीस, इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, इनके स्क्वायर के रूट में लिख सकती हूँ कि नौ प्लस सोलह और उसका स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसी तरीके से इसको eight x minus six y चौंसठ प्लस छत्तीस का स्क्वायर का रूट लिख सकती हूँ क्योंकि कैंसिल हो जाएगा मल्टीप्लाई में हंड्रेड, ये हमारा आ गया। अब मैं देखियो देखिए ये हमारे पास क्या बना, थ्री एक्स प्लस में four y plus one divide में थ्री का स्क्वायर प्लस में फोर का स्क्वायर है, ये इसका रूट और उसका स्क्वायर बराबर है eight x minus six y divide में आठ का स्क्वायर प्लस में छः का स्क्वायर का रूट और उसका स्क्वायर। अब देखिए सौ पच्चीस नीचे ले जाऊंगी इसको, तो देखिए ये सौ है और यहाँ पे पच्चीस आ जाएगा नीचे, सौ सॉरी ये दस बनेगा, सौ क्यों बनेगा दस, हाँ जी ये कितना बनेगा दस, क्योंकि उसके रूट से किया है ना तो वो दस बनेगा। तो अब ये दस बटे पच्चीस काटेंगे, पाँच दूनी दस, पाँच से कटा पाँच पे, तो ये आ गया दो बटे पाँच। तो हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। तो हम इसको कंपैरिजन करेंगे y square equal to four a x, comparison करेंगे। कंपैरिजन करने के बाद देखिए हमारे पास जो वाई स्क्वायर, तो ये वाई का square equal to four a x है, तो यहाँ से वाई की वैल्यू क्या है, यहाँ देखिए वाई की वैल्यू क्या है थ्री एक्स प्लस में four y plus one divide में ये किसका स्क्वायर है पाँच का, तो ये क्या बना थ्री एक्स प्लस में four y plus one divide में पाँच। इसी तरीके से हमारा जो एक्स है वो इधर वाला है क्योंकि फोर ए एक्स है, क्या ये फोर ए एक्स, सॉरी यहाँ पे स्क्वायर नहीं है, हाँ ये मैं गलत लगाया है, ओके यहाँ पे क्या नहीं है स्क्वायर, इसलिए वहाँ पे दस आया था, ओके यहाँ पे भी नहीं है ये, ठीक है, हाँ हाँ जी। अब देखिए फोर ए एक्स, तो यहाँ से फोर ए एक्स, तो अगर मैं कंपैरिजन करूँ यहाँ पे फोर ए की वैल्यू कितनी है दो बटे पाँच, देखिए फोर ए की वैल्यू कितनी है दो बटे पाँच, एक्स हमारा क्या है eight x minus six y divide by कितना है ये आठ का स्क्वायर चौंसठ और चौंसठ और दस का छः का स्क्वायर कितना है हमारे पास। देखिए मैं ना इसको थोड़ा सा सोल्व कर, चलो इसको ऐसे लिख देते हैं, ये चौंसठ प्लस में छत्तीस, ओके अब मैं ऊपर से दो कॉमन ले सकती हूँ, तो फोर एक्स माइनस का थ्री वाई डिवाइड में यह आया हंड्रेड, हंड्रेड का रूट कितना होता है टेन, तो दो से कटा पाँच पे, तो ये हमारा बन गया, ये हमारा क्या बना फोर एक्स माइनस के थ्री वाई डिवाइड में फाइव आ गया। और यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ जाएगी दो बटे में पाँच चौके बीस कट के एक बटे दस, कितनी आ जाएगी एक बटे दस, हो गया इतना। अब देखिए अब हम इस पे चलते हैं डायरेक्ट हमारा जो किया हुआ है, देखिए ये हमारा आ चुका है। अब हमें अलग अलग चीज़ें निकालनी है। Equation of axis of parabola, axis of parabola की इक्वेशन होती है y बराबर जीरो, तो y की देखो y की हमारे पास वैल्यू क्या है, y की हमारे पास वैल्यू है थ्री एक्स प्लस में फोर वाई प्लस वन बटे में पाँच बराबर जीरो। जैसे ही इसको जीरो के बराबर रखूंगी, पाँच को जीरो से गुना किया जीरो, तो हमारी इक्वेशन आ जाएगी three x plus four y plus one equal to zero. देखिए यही हमारी इक्वेशन आई है, क्या आई है three x plus four y plus one equal to zero. और इक्वेशन ऑफ टेंजेंट का फॉर्मूला बनेगा x बराबर जीरो, तो x की वैल्यू हमारे पास ये है, देखिए ये आ चुकी है हमारे पास four x minus three y बटे में पाँच बराबर जीरो, तो यहाँ से four x minus three y equal to zero, ये हमारी सेकंड इक्वेशन हो गई। अब हम इन दोनों से पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकालेंगे ये मैं आपको बताती हूँ। देखिए जैसे हमारे पास एक इक्वेशन आई थी थ्री एक्स प्लस में four y equal to plus का वन उधर आके माइनस का वन, और एक आई हमारे पास फोर एक्स माइनस के three y equal to zero आई है। अब इन दोनों की हेल्प से हम कैसे निकालेंगे, ये इक्वेशन फर्स्ट है और ये सेकंड, नाम दे दिया। अब मैं फर्स्ट को मल्टीप्लाई कर देती हूँ चार से, माइनस सेकंड को मल्टीप्लाई कर देती हूँ तीन से, चार से मल्टीप्लाई करते हैं चार तीन बारह, चार चौक सोलह वाई माइनस के चार, तीन से मल्टीप्लाई करते हैं चार तीन बारह माइनस के नौ वाई इक्वल टू जीरो, ये माइनस प्लस माइनस कैंसिल, ये आ गया पच्चीस वाई इक्वल टू माइनस चार, तो वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी भाई माइनस के चार बटे पच्चीस, और ऐसे ही इसको एक्स में पुट करके उसकी वैल्यू आ जाएगी। तो देखिए हमारे पास पॉइंट आ जाएंगे, ये ए की वैल्यू जो ए पॉइंट है उसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस के तीन बटे पच्चीस और माइनस के चार बटे पच्चीस। Now parabola meets x axis when y बराबर क्या है जीरो, तो इक्वेशन नंबर फर्स्ट में जो हमारी स्टार्टिंग इक्वेशन थी उसमें वाई की जगह जीरो पुट करना है। देखिए स्टार्टिंग इक्वेशन कौन सी थी हमारी, मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए, ये हमारी इक्वेशन थी ना स्टार्टिंग की, ये वाली, इसमें y की जगह जीरो पुट करेंगे। जैसे जीरो पुट करेंगे देखो ये वाली रकम खत्म, ये वाली रकम खत्म और ये वाली रकम खत्म, सारी खत्म। तो क्या बचेगा? Only nine x square minus का टू एक्स प्लस में वन बराबर जीरो। देखिए क्या हमारा यही बचा हुआ है, yes nine x square minus two x plus one बराबर जीरो। और पैराबोल ये क्या है, gives imaginary value of x. अब इसमें डी निकाल के देखना, d equal to b square minus four a c, वो नेगेटिव आएगा तो इसका मतलब इमेजिनरी वैल्यू आएंगी। अब parabola does not meet in real point, इसका मतलब इमेजिनरी वैल्यू आई है तो एक्स एक्सिस के साथ वो रियल पॉइंट पे मीट नहीं कर रहा। Further the parabola meets y axis where, अब देखो अब इक्वेशन नंबर फर्स्ट में x की जगह जीरो पुट करेंगे, क्योंकि आपको पता है ऑन एक्स एक्सिस पे y की वैल्यू क्या होती है जीरो, और ऑन वाई एक्सिस पे x की वैल्यू होती है जीरो, इसलिए हम इनमें वैल्यू पुट करेंगे। अब देखिए जैसे ही मैं इसमें x की जगह जीरो पुट करूंगी, ये वाली रकम कैंसिल, ये वाली कैंसिल, सिर्फ ये बचेगी सोलह वाई स्क्वायर, और x की जगह जीरो पुट करूंगी ये खत्म, ओनली सोलह वाई स्क्वायर बचेगी, ये खत्म, और प्लस में चौदह वाई प्लस वन बराबर जीरो ये बचेगी हमारे पास। देखिए ये लिख रखा है यहाँ से, यहाँ से अगर मैं y की वैल्यू निकालूंगी, देखिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, y equal to हमारे फॉर्मूला हो जाएगा minus b plus minus root d upon में टू ए। इस फॉर्मूले की हेल्प से मैं y निकाल सकती हूँ, निकाल दिया। तो अब हमने देखा the parabola meet the y axis, दो पॉइंट में मीट कर रहा है, देखो x zero और ये पॉइंट, फिर डी पॉइंट मान लिया, एक्स जीरो और दूसरा पॉइंट मान लिया। अब फोकस, फोकस और लेटस रेक्टम देखना है, तो इक्वेशन ऑफ लेटस रेक्टम क्या होता है, x बराबर ए, ए की वैल्यू थोड़ी देर पहले हमने निकाली थी एक बटे दस, एक्स की वैल्यू आई थी हमारे पास four x minus three y बटे में पाँच। अब इस पाँच को मैंने उधर भेज दिया, पाँच बटे दस कट के कितना आ गया एक बटे दो आ गया। और ऐसे ही हमारे पास ये इक्वेशन थी eight x minus six y minus one बराबर जीरो, इन दोनों की हेल्प से हम पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लेंगे, जो हमारे फोकस एस की वैल्यू आ जाएगी, निकाल लेंगे, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था। Now the vertex ए जो होता है वो मिड पॉइंट होता है किसका, जेड और एस का। देखो जेड सेंटर और एस क्या है फोकस, तो दोनों का मिड पॉइंट क्या होता है वर्टेक्स। तो मिड पॉइंट फॉर्मूला लगाएंगे x one plus x two by two और y one plus y two by two. तो जेड, जेड देखिए हमारे पास जेड कहाँ लिखा हुआ है यहाँ पे, the mid point. तो हम ये देखिए जेड की वैल्यू निकालते हैं, हम कहाँ है हमारी जेड की वैल्यू, मीट the, देखिए हमारे पास क्या कह रहा था, ए मिड पॉइंट किसका है, जेड और एस का। तो जेड को मैंने एक्स वाई मान दिया, ए की वैल्यू दे रखी थी माइनस का तीन बटे पच्चीस, माइनस का चार बटे पच्चीस, और एस था मेरे पास माइनस एक बटे पच्चीस और माइनस ग्यारह बटे पचास। देखिए ए हमारे पास आया था ये यहाँ पे, देखिए ए आ रखा है, ठीक है, और एस मेरा भी थोड़ी देर पहले फोकस आया है, आया है। अब इन दोनों की हेल्प से मिड पॉइंट फॉर्मूला लगाएंगे। मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या कहता है, x one plus x two बटे में दो बराबर क्या होता है एक्स। अब देखिए ये मेरे पास एक्स वन है, एक्स वन क्या है एक्स प्लस में एक्स टू कितना है माइनस का एक बटे पच्चीस बटे में दो बराबर क्या है एक्स की वैल्यू माइनस के तीन बटे पच्चीस अब x माइनस का एक बटे पच्चीस बराबर माइनस तीन बटे पच्चीस डिवाइड का टू मल्टीप्लाई में चला गया तो यह आया माइनस छः बटे पच्चीस। अब x की वैल्यू आएगी माइनस छः बटे पच्चीस प्लस एक बटे पच्चीस तो यह आया माइनस पाँच बटे पच्चीस। कट के कितना गया माइनस का एक बटे पाँच। ऐसे हम दूसरा पॉइंट निकाल लेंगे y। तो इस तरीके से मैंने देखा हमारे जेड के कोऑर्डिनेट आ गए माइनस के एक बटे पाँच और माइनस के एक बटे दस। अब नाउ डायरेक्ट्रिक्स परपेंडिकुलर होती है जेड के, ठीक है। तो नाउ हमारे पास जो इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स जो हमारी लाइन आई थी फोर एक्स माइनस के थ्री वाई प्लस के मान लेंगे उसको परपेंडिकुलर के लिए, और इस पॉइंट से वो पास हो रही है, पॉइंट से पास हो रही है तो एक्स वाई की वैल्यू इसमें पुट कर देंगे। पुट करने के बाद यहाँ से के की वैल्यू आ गई, के की वैल्यू फिर हम अगेन इसमें पुट करेंगे तो हमारी इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स आ जाएगी। फिर हमें ट्रेसिंग करनी है कर्व की। देखिए हम एक्स पुल आउट कर देंगे पॉइंट ए को, ठीक है। Draw the axis of parabola whose equation है three x plus four y equal to one. देखिए इस तरीके से ग्राफ आपको जैसे टेंथ क्लास में किए थे, एक बार एक्स को जीरो मानना है, एक बार वाई को जीरो, इस तरीके से हम लाइन बनाएंगे। और हमारा जो ए हमारा वर्टेक्स था उससे पास होता हुआ हम एक पैराबोला को ड्रॉ कर देंगे। सी और डी पॉइंट भी हमें गिवन थे, इस तरीके से हम उसकी ट्रेसिंग कर देंगे। Thank you very much.